Hey guys, this is Pratibha, welcome to the channel. आज मैं आप सबसे शेयर करूंगी बहुत ही डिफरेंट एंड यूनिक सी रेसिपी जिसे indrahar बोलते हैं। इसका मैं नाश्ता साथ ही साथ इसकी सब्ज़ी भी आपसे शेयर करूंगी। ये baghelkhand की स्पेशल डिश है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड डिलीशियस रेसिपी के साथ। indrahar बनाएंगे तो indrahar बनाने के लिए मैंने पांच प्रकार की दाल ली है। यहाँ पे एक कप मूंग दाल है, एक कप मसूर की दाल है, एक कप तुअर दाल है, एक कप चने की दाल है और एक कप उड़द दाल है। सभी दाल को मैं चार घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो कर रख दूंगी और इस कटोरी से मैंने सभी दाल को मेजरमेंट किया था। आप कोई भी कप या फिर कटोरी का इस्तेमाल मेजरमेंट के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने दाल पहले से भिगो कर रखी थी, तो इस तरीके से दाल जो है वो अच्छे से भीग गई है। तो अब सबको हम मिक्सी में पीस लेंगे एक एक करके। आप चाहे तो अलग अलग पीसें या एक साथ भी पीस सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल दूँगी उड़द दाल, मसूर की दाल जिसे मैंने अच्छे से पीस लिया है चिकना, ये है मूंग की दाल, तुअर दाल और लास्ट और अब डाल देंगे चने की दाल। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे चम्मच की मदद से। आप चाहें तो सभी दाल को एक साथ पीस सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो आप बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो अब मैं इसे पलट दूंगी एक बड़े से बाउल में, मिक्सिंग बाउल में, क्योंकि इसे मुझे फेंटना है। फेंटने से जो है indrahar जो है काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं, तो फेंटने वाला प्रोसेस ज़रूरी है। तो इस तरीके से मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और अब चम्मच की मदद से इसे अच्छे से दो से तीन मिनट तक फेंट लेंगे, या फिर जब तक ये फ्लफ़ी ना हो जाए तब तक हमें इसे फेंट लेना है। तो ये अच्छे से फ्लफ़ी या फिर अच्छे से ये फेंट गया है, उसको चेक करने के लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल में एक बाउल पानी लिया है। इसमें हम थोड़ा सा बैटर डालेंगे, बिल्कुल ज़रा सा डालेंगे। और आप देख सकते हैं जैसे ही मैं बैटर डालूंगी और वो बैटर अगर ऊपर आ गया, ये देखिए कुछ इस तरीके से, तो आपका जो बैटर है वो बिल्कुल परफेक्ट है indrahar बनाने के लिए। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। उसके लिए गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है, इस पे मैं डाल दूँगी दो चम्मच ज़ीरा और दो चम तीन चम्मच खड़ी धनिया यानी कि साबुत धनिया। गैस का फ्लेम लो करेंगे और इसे अच्छे से लो फ्लेम में थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए और अच्छे से इसमें से खुशबू आने लगे तब तक इसे भून लेंगे। तो यहाँ जो मसाला है वो अच्छे से भुन रहा है, आप देख सकते हैं। और ये भुन गया है तो इसे मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में और गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे।
तो यहाँ पे मैंने सभी मसाले को निकाल लिया है और अब हम इसे कोर्सली ग्राइंड करेंगे, यानी दरदरा पीसेंगे। तो मिक्सी के जार में मसाले को डाल देंगे और इसे अब हम कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो मसाला है वो अच्छे से पिस गया है। तो अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में। ये देखिए कुछ इस तरीके से होना चाहिए। तो अब जो बैटर है इसमें हम डाल देंगे कुछ इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे सबसे पहले तो बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है, तो इसमें मैं डाल दूँगी तीन से चार टेबल स्पून पानी। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने मसाला भून कर रखा था, कटी हुई तीन हरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बारी। ये देखिए सारा मिक्स मसाला जो है अच्छे से बैटर में मिक्स हो गया है। तो अब हम बना लेते हैं indrahar. तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से दो प्लेट्स ली हैं। ये प्लेट जो है जिसमें हम ढोकले बनाते हैं उस वो प्लेट है। तो इसमें मैं डाल दूँगी एक चम्मच तेल और अच्छे से इसे ग्रीस कर लेंगे। आप चाहे तो स्टील की प्लेट में भी इसे बफा सकते हैं, यानी कि स्टीम कर सकते हैं। तो अब इसमें डाल देंगे थोड़ा थोड़ा बैटर, ज़्यादा हमें नहीं डालना है। indrahar जो है ना ही ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा हमें पतला बनाना है। तो चार से पाँच चम्मच मैंने इसमें डाला और चार से पाँच चम्मच दोनों प्लेट में हम बैटर को डाल देंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो चम्मच की मदद से इसे हम पहले एक जैसा कर लेंगे, यानी पूरी प्लेट में हम फैला लेंगे। और अब इसे हम दो से तीन बार टैप कर देंगे ताकि जो बैटर है वो अच्छे से सेट हो जाए प्लेट में। ये देख सकते हैं आप। तो अब हम इसे स्टीम कर लेते हैं। तो इसे मैं जो है आज इडली कुकर में स्टीम करूँगी, आप कढ़ाई में भी इसे स्टीम कर सकते हैं। तो इडली कुकर में मैं डाल दूँगी दो ग्लास पानी। गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे और दो मिनट तक पानी को गर्म होने देंगे। पानी को उबालना नहीं है, सिर्फ गर्म होने देना है। तो थोड़ा सा जब पानी गर्म हो जाएगा तो अब मैं इसमें रख दूँगी बैटर की प्लेट। जो हमने indrahar का बैटर डाला था प्लेट में, उसे हम इसमें रख देंगे। और अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए ढक कर मीडियम फ्लेम में स्टीम करेंगे। ये देखिए, और अब हम इसे ढक देंगे।
और ढककर मीडियम फ्लेम में पंद्रह मिनट के लिए हमें स्टीम करना है। पंद्रह मिनट में बहुत अच्छे से स्टीम हो जाता है और अगर आप कढ़ाई में बनाएंगे तो उसे बीस मिनट लगेगा स्टीम होने में। तो यहाँ पंद्रह मिनट हो गए और आप देख सकते हैं ये अच्छे से स्टीम हो गया है। इसे मैं एक नाइफ़ डालकर भी दिखाती हूँ आपको और अंदर से ये अच्छे से पक गया क्योंकि नाइफ़ में एक भी बैटर नहीं लगा है। तो अब इसे दो मिनट के लिए और ढक देंगे। दो मिनट बाद प्लेट्स को बाहर निकालेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जब indrahar अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो नाइफ़ की मदद से इसे डीमोल्ड करेंगे। तो पहले मैं साइड से इसे डिमोल्ड कर दूंगी और अब इसके हम पीस कट कर लेंगे। तो जैसे हम मिठाई वगैरह बनाते हैं, बर्फ़ी वगैरह बनाते हैं तो छोटे छोटे पीस कट करते हैं, बस उसी तरीके से हमें इसके भी छोटे छोटे पीस कट कर लेने हैं। तो बहुत आसानी से कट लग भी जाता है और अच्छे से सभी पीसेस अच्छे से बाहर निकल भी आएंगे क्योंकि हमने प्लेट को पहले ग्रीस किया था स्टीम करने से पहले। तो यहाँ पे मैंने सभी को कट अच्छे से कर लिया है। तो अब देखिए मैं एक निकाल के भी आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से इसका पीस निकल कर निकल कर आया है, बिल्कुल भी नहीं बिगड़ा है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है। आप चाहें तो इसे इस ऐसे भी चटनी के साथ खा सकते हैं या फिर इसे फ्राई करके खाइए। फ्राई करने में इतने लाजवाब लगते हैं ना ये कि आप इसे बार बार बनाकर खाएंगे। तो गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है, इसमें मैंने एक कटोरी तेल डाला है, यानी एक कप तेल डाला है। तेल को हम हाई हीट में अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम एक एक करके indrahar को फ्राई कर लेंगे। तो indrahar जो है हमें मीडियम फ्लेम में बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं तेल का टेम्परेचर ना ज़्यादा गर्म है और ना ही ज़्यादा ठंडा, कुछ इस तरीके का होना चाहिए। और अच्छे से इसे हम पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो एक बार के indrahar फ्राई होने में चार से पाँच मिनट लगता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो बस इसी तरीके से पलट कर एक से दो मिनट और हम इसे पका लेंगे, यानी फ्राई कर लेंगे। तो अब ये जो है अच्छे से फ्राई हो गया, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसमें कलर आ रहा है और एकदम गोल्डन ब्राउन सा हो गया है। तो अब इस स्टेज में हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से सारे indrahar को फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए, और इसी तरीके से मैं सभी बैचेस को फ्राई कर लूँगी। और अब आप इसका नाश्ता यानी फटाफट से indrahar का नाश्ता बनकर तैयार हो गया। आप इस तरीके से इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इसे इस तरीके से भी खा सकते हैं। कि बना लेते हैं सब्ज़ी। सब्ज़ी बनाने के लिए गैस पे सेम कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाला है। तेल को गर्म होने देंगे। तो इसमें मैंने तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल ली है, एक तेज़पात है, एक बड़ी इलायची है, दो लौंग हैं, एक चम्मच साबुत खड़ी धनिया है यानी साबुत धनिया है। सबको अच्छे से मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे छः से सात कटी हुई लहसुन की कलियां और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है, तो उसे भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मीडियम फ्लेम में प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो इसे आप ढक दीजिए और ढककर लो फ्लेम में दो से तीन मिनट तक पका लीजिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्याज का कलर है वो हल्का हल्का चेंज हो गया है। तो बस इसी तरीके से हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। तो एक बार और इसे ढक देंगे और ढककर मीडियम लो फ्लेम में एक मिनट तक और पका लेंगे। एक मिनट बाद लीड को हटाएंगे और उसमें से आप देख सकते हैं प्याज जो है वो भुन गई है, इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया। तो इसमें हम डाल देंगे कुछ स्पाइसेस। तो यहाँ पे मैंने आधी चम्मच हल्दी दी हल्दी लिया हुआ है, यानी हाफ टी स्पून हल्दी है, हाफ टी स्पून देगी मिर्च है और स्वाद अनुसार नमक है। यहाँ पे जो मैंने मिर्च का इस्तेमाल किया है वो कलर के लिए इस्तेमाल किया है, तीखी वो बिल्कुल भी नहीं है। तो अब इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच पानी ताकि मसाला जो है अच्छे से पक जाए और जले भी ना। तो आप देख सकते हैं मसाला जो है कितना बढ़िया तेल से सेपरेट होने लगा है। ये ट्रिक बहुत अच्छी है, इससे सब्जी का स्वाद बहुत अच्छा आता है। जब भी आप मसाले डालें तो उसमें दो से तीन चम्मच इसमें पानी डाल दें ताकि मसाला जो है वो अच्छे से भुन जाए। और अब यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के तीन टमाटर को मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लिया था, यानी उसके प्यूरी का इसमें इस्तेमाल किया है, और डाल देंगे। और अब इसे ढक कर बढ़िया से तेल सेपरेट होने तक टमाटर को पका लेंगे, यानी भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं छः से सात मिनट में टमाटर जो है वो अच्छे से भुनकर तैयार हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप देखिए इसमें से तेल भी सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ ग्लास पानी। आप पानी जो है अपने स्वाद अनुसार, या फिर अगर आपको ज़्यादा गीली सब्ज़ी पसंद है तो आप इसमें, यानी ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी पसंद है तो आप इसमें दो ग्लास पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास पानी डाला है और पानी में हम अच्छे से हाई फ्लेम में एक उबाल आने देंगे। गैस का फ्लेम हाई कर देंगे ढककर और हाई फ्लेम में हम इसमें उबाल आने देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है उबाल आ गया है सब्ज़ी में एक से दो मिनट में। तो अब जो हमने indrahar बनाकर रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, और बस इसे ढक देंगे और मीडियम फ्लेम में इसे पाँच मिनट तक बॉईल करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गए, सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई है। तो अब इसमें लास्ट में मैं डाल दूँगी एक चम्मच कसूरी मेथी, जिसे मैं हाथों से क्रश करके थोड़ा सा डालूँगी। कसूरी मेथी का स्वाद बहुत अच्छा लगता है, इससे बहुत बटरी सा टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर डालिएगा, इसे स्किप मत कीजिएगा। तो अब इसे दो मिनट के लिए और ढककर लो फ्लेम में पका लेंगे। दो मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए गर्मा गर्म indrahar की sabji भी बनकर तैयार हो गई। तो अब आप इसे रोटी के साथ, राइस के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है इसकी सब्ज़ी, तो बनाकर ज़रूर देखिएगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं नए वीडियोस डालूँ तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.